प्राचीन मान्यता है कि शनी देव की कृपा प्राप्त करने के लिए हर शनीवार को शनी देव को तेल चड़ाना चाहिए जो व्यक्ति ऐसा करते हैं उन्हें साड़े साती और धाया में भी शनी की कृपा प्राप्त होती है लेकिन शनी देव को तेल क्यूं चड़ाते हैं? इसको लेकर हमारे ग्रंथों में अनिक कथाएं हैं। इन में से सर्वाधिक प्रचलित कथा का संबंध रमायन काल और हनुमान जी से हैं। रमायन काल में एक समय शनी को अपने बल और पराक्रम पर घमंड हो गया था। उस समय हनुमान जी के बल और पराक्रम की कीरती चारों दिशाओं में फैली हुई थी। जब शनी को हनुमान जी के संबंध में जानकारी प्राप्त हुई तो शनी बजरंग बली से युद करने के प्रैयास की लेकिन शनी नहीं माने और युद के लिए अमंतरित करने लगे। अंत में हनुवान जी भी युद के लिए तयार हो गये। दोनों के बीज घमासान युद हुआ। हनुवान जी ने शनी को बुरी तरा परास्त कर दिया। युद में हनुवान जी द्वारा किये गय प्रहारों से शनी देव के पूरे शरीर में घय बहनक कर पीड़ा हो रही थी। इस पीड़ा को दूर करने के लिए हनुमान जी ने शनी को तेल रही धाल पाली है. उसके जीवन की समस्त परेशानियां दूर हो जाती है और धन अभाव खतम हो जाती है जबकि एक अन्यकथा के अनुसार जब भगवान की सेना ने सागर सेतू बांध लिया तब राक्षस इसे हानी ना पहुंचा सके उसके लिए पवनसूत हनुमान को उसकी देखभाल की जिम है तुम बहुत बल्चाली हो आँखे खोलो और मेरे साथ युद करो मैं तुमसे युद करना चाहता हूँ इस पर हनुमान ने विनम्रता पूर्वक कहा इस समय मैं अपने प्रभू को याद कर रहा हूँ आप मेरी पूजा में विग्ण मत डालिये आप मेरे आधरनिया है तब शनी देव लड़ने पर उतर आए तो हनुमान जी ने अपने पूँच में लपेटना शुरू कर दिया फिर उन्हें कसना प्रारम कर दिया जोर लगाने पर भी शनी उस बंधन से मुक्त ना होकर पीड़ा से व्याकुल होने लगे हनुमान ने फिर सेतु की परिक्रमा क शनी के घमन को तोड़ने के लिए पत्थरों पर पूँच को जटका दे दे कर पटकना शुरू कर दिया इससे शनी का शरीर लहुलुहान हो गया जिससे उनकी पीड़ा बढ़ती गई तब शनी देव ने हनुमान जी से परार्थना की कि मुझे बंधन मुक्त कर दीजिये मै अपने अपरात की सजा पा चुका हो फिर मुझसे ऐसी गलती नहीं होगी तब हनुमान जी ने जो तेल दिया उसे घाओ पर लगाते ही शनी देव की पीड़ा मिट गई उसी दिन से शनी देव को तेल चड़ाया जाता है जिससे उनकी पीड़ा शांत हो जाती है और वे प्र शेही कीजिए जाद से जादा वीडियो को शेर कीजिए और भी ऐसे ब्रह्मान के अदभुत रहस्या और उससे जुड़ी बहुत सी अनसुलजे कहानियों को सुनने के लिए देखते रहिए अदभुत रहस्या